लोकसभा चुनाव हार के बाद एक्शन में सीएम योगी, जो जो अखिलेश यादव बोल रहे, योगी आदित्यनाथ वही सब कर रहे। जिस राय को पहले नहीं माना, अब उसी पर किया जा रहा अमल। सरकारी अधिकारियों के नाम जारी हुआ सरकारी फरमान। इधर सीएम योगी ने अधिकारियों के कसे कन्ने तो उधर सपा चीफ ने कह दी बड़ी बात। देखिए अखिलेश यादव की कौन सी राय को सीएम योगी ने अब माना और किया उस पर अमल। एक दौर था कि पूर्व सीएम अखिलेश यादव अगर सरकार को कोई राय देते थे या बात करते थे तो उसे हवा में उड़ा दिया जाता था या फिर मजाक बना लिया जाता था। लेकिन लोकसभा चुनाव 2024 ने ऐसी तस्वीर पेश कर दी कि अब सरकार में बैठे लोग और नेतृत्व करने वाले सब उन्हीं बातों पर अमल कर रहे हैं जो एक वक्त में उन्हें फिजूल लगती थी। खासकर पूर्व सीएम अखिलेश यादव की अब तमाम बातों पर अमल किया जा रहा है और सीएम योगी आदित्यनाथ अब अधिकारियों के कन्ने टाइट करने में लगे हैं। आपको याद ही होगा कि पूर्व में सपा चीफ अक्सर सरकारी अधिकारियों की मनमानी को लेकर नाराजगी जताते रहते थे और सरकार से भी कहते रहे कि जो नंबर आपने अधिकारियों को दिए हैं उन पर अधिकारी बात तक नहीं करते, कईयों ने तो बंद करके रखे हुए हैं। तब पूर्व सीएम की बात को आया गया कर दिया गया, लेकिन अब सीएम योगी आदित्यनाथ ने आदेश जारी किया है और सख्त लहजे में हर सरकारी अधिकारी को निर्देश दिया है कि इस नंबर को बंद न किया जाए। सीएम योगी आदित्यनाथ के दफ्तर की तरफ से सोशल मीडिया पर एक पोस्ट किया गया जिसमें सीएम योगी आदित्यनाथ को भी टैग किया गया और कहा गया कि फील्ड में तैनात अधिकारियों को सीयूजी फोन दिए गए हैं, ये जनता के लिए हैं, इसे 24 घंटे चालू रखें। हर अधिकारी ये फोन स्वयं रिसीव करे, कतिपय कारणवश रिसीव न कर सके तो कॉल बैक करे, जनप्रतिनिधियों से संवाद बनाए रखें, उनकी अपेक्षाओं समस्याओं को सुने, मेरिट के आधार पर उसका निराकरण करें। सीएम योगी आदित्यनाथ के ऑफिस की तरफ से जब से ये पोस्ट किया गया है तब से विरोधी दलों की तरफ से, खासकर सपा के नेताओं की तरफ से जमकर मजे लिए जा रहे हैं और सपाइयों का कहना है कि जिसे पहले अनदेखा किया गया और मजाक में लिया गया, अब जब सियासी हकीकत सामने आ गई है तो उसी पर अमल किया जा रहा है। इसीलिए कहा जाता है कि जब भी बोलें या एक्शन लें तो ऐसा लें ताकि बाद में आपके ऊपर लोगों की उंगलियां ना उठें। UTTARPRADESH की सियासत में जिस तरह का हल्ला बोल दिखाई दे रहा है उसने हंगामा पैदा कर दिया है और दावा किया जा रहा है कि आने वाले दिनों में हलचल और तेज होने वाली है। साथ ही दावा किया जा रहा है कि सीएम योगी को अपनी कुर्सी पर खतरा नजर आ रहा है, इसलिए वो अब हालातों को दुरुस्त करने और आवाम को अपने पक्ष में करने के लिए ऐसी कोशिशें कर रहे हैं। तो वहीं सीएम योगी आदित्यनाथ के दफ्तर की तरफ से जब से ये पोस्ट किया गया है तब से इस पर तमाम आवाम की तरफ से रिएक्शंस सामने आ रहे हैं। किसी का कहना है कि आदेश देने के बाद भी पुलिस अधिकारी सुनने को तैयार नहीं है, तो किसी का कहना है कि अधिकारियों के नंबर अब भी बंद आ रहे हैं। तो एक यूजर का कहना है कि अगर अधिकारी अब भी मामले में सुध नहीं ले रहे हैं तो उनकी सीडीआर निकलवाई जाए और आरटीआई से जानकारी ली जाए कि कितने नंबर्स पर बात हुई और कितने नंबर्स पर उन्होंने कॉल बैक किया और कितनी समस्याओं का निराकरण किया। इसके बाद जब अधिकारी दोषी पाए जाते हैं तो फिर उनके ऊपर एक्शन लिया जाए। तमाम तरह के रिएक्शन सामने आ रहे हैं और खासकर समाजवादी पार्टी के नेताओं की तरफ से जमकर सत्ताधारियों पर अब तंज कसा जा रहा है। ब्यूरो रिपोर्ट, MEDIAHALCHAL.